प्लीज सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो तो यूपी के कानपुर में कातिल भीड का एक दूसरा चहरा सामने आया जब हाइवे पर एक बाइक हाजसे का शिकार हो गए बुरी तरह जखमी लोग मदद मांगने लगे और सडक से गाड़ियां फर्राटा भरते हुए गुजरती रहे सीता मणी में भीड के हाथ एक शक्स की जान लेने पर आमादा थे और कानपुर में भीड को किसी की जान जाने से फर्क ही नहीं पड़ रहा थे सीता मणी में भीड एक अध्मरे शक्स पर लातें बरसा रही थी और कानपूर के हाइवे पर हर पल जिंदगी की जंग लड़ रहे लोगों की भीड में किसी को परवा नहीं थी सीता मणी में भीड वो थी जो एक युवक को घेर कर मौत के घाट उतारना चाती थी और कानपूर में भीड वो थी जो एक एक गाड़ी में गुजर रही थी लेकिन मौत के मुँ में जा रहे किसी शक्स को बचाने के लिए रुकने के लिए तयार नहीं थी सीता मनी में भी एक शक्स हत्यारी भीड से घिरा था और कानपुर में सडक से गुजर रहा हर शक्स हत्यारा था जो मदद के लिए गिरगड़ाते घायल की मदद के लिए तयार नहीं था सीता मणी में जमीन पर गिरे शक्स की चीख और दर्द पर किसी को रहम नहीं आया तो कानपूर में सडक पर गिरे पूरे परिवार की मदद के लिए किसी ने हाथ नहीं बढ़ाया सीता मणी में हत्यारों के हाथ एक शक्स की जान लेने में जरा भी नहीं काम पर तो कानपूर की सड़क पर भी कुछ ऐसे हत्यारे थे जिनके हाथ सड़क पर सिस्कियां भरते लोगों का वीडियो बनाने में भी नहीं जिचके यानि कानपूर और सीता मड़ी की भीड में कोई फर्क नहीं है कभी इस भीड को इतना गुस्सा आता है कि मामूली बात पर किसी की जान ले लेती है और कभी किसी मरते हुए शक्स पर जरा सा भी रहम नहीं आता बिहार के सीता मड़ी में जो हुआ वो बेहत शर्मनाक था जब डेड़ सो गुमनाम चेहरों को ऐसा घुस्सा आया कि एक युवक मौत की नीन सुला दिया गया रुपेश नाम का युवक भीड के घुस्से का अकेला सामना कर रहा था जमीन पर गिरा रुपेश दर्द से करहा रहा था रूंगे हुए गले से चीख रहा था लेकिन जिन लोगों से रुपेश घुरा था उनका दिल पसीज नहीं रहा था कोई उसके सिर पर लात मार रहा था तो कोई उसकी पीट पर लात बरसा रहा कुछ लोग डंडे लेकर खड़े जो रुपेश की चीख कम होते ही डंडे बरसा रहे रुपेश को कई लोगों ने घेरा हुआ था और आसपास खड़े एक भी शक्स को उसकी हालत पर तरस नहीं आया भीड में बच्चे भी दिखी लेकिन सब के लिए तो जैसे कोई तमाशा चल रहा था इस हैवानियत का शिकार हुए रुपेश पर एक गाड़ी से कुछ सामान चोरी करने का आरोब लगात रुपेश की कुछ कहा सुनी शुरू हुई और थोड़ी देर में सड़क पर जमा हुई भीड ने घुसा निकालना शुरू कर दिया भीड भी ऐसी जिसे ना अदालत की जरूरत ना कानून की जरूरत ना कोई IPC ना कोई CRPC बस भीड के हाथों फाइनल इंसाफ और इस भीड के गुसे ने रुपेश की जान ही नहीं ली बल्युकि उसके परिवार को बुरी तरह से डरा दिया यहां तक की रुपेश का परिवार मामले में पुलिस की मदद लेने को भी तयार नहीं हुआ और पुलिस को लिख कर दे दिया कि उसे ना जांच करवानी है और नहीं पोस्टमॉटम करवाना लेकिन मीडिया के दबाव बनाने के बाद पुलिस ने केस दर्च कर लिया जिन में 1500 लोग कुमनाम है रुपेश का परिवार भीड तंत्र वाले बिहार के सुशासन पर आद बबुला है और यह गुस्सा इसलिए है क्योंकि बिहार में केबल पांच दिन में भीड ने अलग-अलग जगाओं पर छे लोगों की जान ली है कानपूर की भीड भी ऐसी थी जिसे किसी के जीने या मरने से कोई फर्क नहीं पड़ता हादसे की तस्वीने हाईवे पर लगे सीसी टीवी कैमरे बे रिकॉर्ड हुई जिसमें एक बाइक बेकाबू होकर अचानक डिवाइडर से टकरा गए बाइक पर एक बच्चा और एक महिला भी सवार थी सब बुरी तरह जखमी हालत में सड़क पर गिर गए थोड़ी देर में एक हेलमेट पैना शक्स वीडियो में दिखा ऐसा लगा कि ये शक्स युवक की मदद करेगा लेकिन वो तो मदद करने के बजाए वीडियो रिकॉर्ड करने लगा एक गाड़ी भी घायलों के पास आकर रुकी बिहार के सासा रा में भी भीड के इंसाफ की शर्मनाक तस्वीरे सामने आई रेलवे करमचारी पर जान लेवा हमला कर 35 लाख रुपए लूटने की कोशिश हुई और लूट का आरोपी भीड के हथ्ते चड़ गया जिसके बाद लोगों ने आरोपी को पुलिस के हवाले करने की बजाए खुद ही पीटना शुरू कर दिया आरोपी बेसुद होकर जमीन पर गिर गया लेकिन भीड में शामिल दो लड़कों ने बेल्ट से आरोपी को पीटना बंद नहीं किया इस दोरान आसपास मौझूद लोग आरोपी को पीटने के लिए दोनों लड़कों को उकसाते रहे सर्याम हो रही भीड के इंसाव को देखने के लिए लोगों की भीड जुट गए लेकिन किसी ने भी दोनों लड़कों को रोका नहीं बलकि भीड लड़कों की तारीफ करती रहे लगातार बरस रही बेल्ट से युवक के शरीर में कोई हरकत नहीं हो रही थी यानि पिटाई के बाद आरोपी बेहोश हो चुका था लेकिन बेल्ट बरसा रहे लड़कों के हाथ फिर भी नहीं रुके शर्मनाक तो ये था कि भीड में मौजूद कुछ लोग तो घटना को मोबाइल में रिकॉड करने में लगे थी तो भीड में शामिल एक शक्स आरोपी की गर्दन तोड़ने के लिए कहता सुना गया बाद में भीड के गुस्से का शिकार हुए आरोपी को अस्पताल पहुचाया गया लेकिन इलाज के दौरान उसकी मौत होगी लगातार बढ़ रही ऐसी घटनाओं के बाद देश के कानून में भी बड़े बदलाव की तयारी सुप्रीम कोट ने भीड की हिंसा से जुड़े मामलों पर कदम उठाने के लिए 17 जुलाई को आदेश दिया था जिसमें राजे सरकारों को सला दी गई थी कि भीड की हिंसा के मामलों से नेपटने के लिए IPC और CRPC में बदलाव करके एक नया कानून तयार किया जाए सला दी गई थी कि हर जिले में ऐसी घटनाओं से नेपटने के लिए एक अलग अफसर की तैनाती की जाए फास्ट ट्राक कोट बनाने और अफवाओं पर लगाम कसने पर भी जोड देने को कहा गया शुकरवार साथ सितंबर को मामले पर सुप्रीम कोट में दोबारा सुनवाई हुए लेकिन कोई खास तरक्टी हासल नहीं हुए क्योंकि सुप्रीम कोट के निर्देशों पर देश के केवल 11 राज्यों ने कदम उठाये थी कोट ने लापरवाही बरतने वाले राज्यों को कड़ी फटकार लगाए जिसकी वजह है पहले से मौजूद कानूनों की धिलाई देश के इतिहास में कोई भी ऐसा उधारण नहीं है जब भीड़ ने किसी हिंसा को अंजाम दिया हो और भीड़ में मौजूद सभी लोगों को कानूनी कारवाई का सावना करना पड़ा और इसलिए भीड़ के नाम पर लोग कानून हाथ में लेने से जरा भी नहीं गवराते बिहार के बेगु सराय में बीते शुक्रवार को एक स्कूल के परिसर में भीड़ ने तीन लोगों की पीट पीट कर हत्या कर दी मारे गए लोगों पर आरोप था कि वो स्कूल की एक छ प्ते चड़े आरोपियों ने लोगों से रहम की गोहार लगाई लेकिन नाराज लोगों ने बदमाशों की एक नहीं सुनी भीड की हिंसा के दौरान वहां सेक्णों लोग मौजूद रहे लेकिन किसी ने भी इस घटना का विरोध नहीं किया तो जहारखन के दुमका में भ अच्चे की मौत हो गई और ट्रक ड्राइवर भीड के घुस्से का शिकार बन गया भीड ने ट्रक ड्राइवर को इसकदर पीटा कि उसकी मौत हो गई सुप्रीम कोट के आदेश का असर हो या देश में भीड के गुस्से पर तेज हो रही सियासत का माना जा रहा है कि केंदर सरकार जल्द ही एक नया कानून बनाने वाली जिसका नाम मानव सुरक्षा कानून हो सकता है ये बिल ग्रेह मंत्राले ने तयार किया है जिसे जल्द ही क्याबिनिट के सामने रखा जाएगा। दावा किया जा रहा है कि भीड की हिंसा के खिलाफ बनाए गए इस नए बिल में ऐसी घटनाओं के खिलाफ कड़े प्रावधान होंगी। भीड में शामिल हर शक्स को बराबर का दोशी माना जाएगा। चाहे वो हिंसा में शामिल वो या ना हो। अगर हिंसा के शिकार की मौत होती है तो आरोपियों को उम्रकैद की सजा का प्रावधान इसके अलावा पीडित की मौत होने पर 5 लाख रुपए का जुर्माना भी द धरिंदगी के बाद देश में सियासी पारा ही नहीं चड़ा बलकि ऐसे मामलों से लड़ने में कानून की लाचारी भी सामने आई। लेकिन इस वक्त भीड के गुस्से पर बिहार में हंगामा मचा हुआ है। केवल एक हफते में एक के बाद एक हुई कई घटनाओं की वज लेकिन एक के बाद एक छे घटनाएं सामने आने के बाद सरकार पैक फूट पर पुलिस वालों की कमी का रोना रो रही है। दावा किया जा रहा है कि समाज की सोच बदलने की जरूरत है। भी कानून कुछ बिगाड नहीं पाएगा। लोग ऐसी घटनाओं में जखमी होगे। तो सोचल मीडिया ने भी आग में घी डालने का काम किये। बीते कुछ महीनों में भीड की हिंसा की कई घटनाओं में तो सोचल मीडिया ही वज़ा बना। और दावा किया जा रहा है कि ऐसी घटनाओं में 30 लोगों की मौत हुई और 100 से ज़्यादा लोग खायल हो गए। इनमें ज्यादतर घटनाएं वो थी जिनमें सोचल मीडिया के जरीए पहली अफवाएं हिंसा की वज़ा बनी। ऐसी ही घटनाओं के बाद सोचल मीडिया पर भी सरकार ने सकती बरती। वाटसाप और फेस्बुक के अधिकारियों से मामले पर कारवाई को कहा गया। वहाँ पर नज़र रखने के लिए भी कई इंतजाम किये।